पिछले एपीसोड में हमने देखा कि जेम्स और दूसरे एवेंजेल्स टोनी स्टार्क को टोमोई के घर से बचाते हैं और वो लोग जैंग को टोमोई समझ कर पकड़ लेते हैं टोमोई वहां से बहुत दूर चली जाती है इन्विन्जेबल आयन में का एपीसोड 12 स्टार्ट करते हैं यहां हम देखते हैं कि टोनी स्टार्क का स्टार्क टावर पुरा गीर जाता है और टोनी स्टार्क वहां बेठा होता है वो बर्गर और फ्रेंच फ्रैस खा रहा होता है तभी वहां कुछ आइवेंजर्स आ जाते आगे हम तीन वीक पहले का सीन देखते है, स्टार्क टावर में टोनी स्टार्क वापस आ जाता है, और सब एमप्लोईस को कहता है कि मैं एवेंजर्स और सिल्ड के साथ एक मिशन पे था, अब वो मिशन खतम हो गया है, अब मैं वापस अपने काम पर आ गया हूं, तभी आती है कि दुनिया को बचाना इतना इंपोर्टन है, वहाँ हम मिस्टर लैंच को फिर से देखते हैं, टॉनी बोलता है कि हाँ, दुनिया को बचाना इंपोर्टन है, तभी टॉनी स्टार्क लैंच को वीडियो दिखाता है, और बताता है कि तुमने एक क्रिमिनल को मेरे सर को कंट्रोल करने के लिए बुलाया था लैंच बोलता है कि तुमने यहां इस फ्राइडे को पूरी कंपनी को कंट्रोल करने के लिए रखा था तभी टोनी स्टार्क बोलता है कि यह आर्टिफिशल इंटरीजन्स कंपनी संभालने से भी बड़े काम कर सकती है तभी टोनी स्ट जेन वाट्सन से उनकी जॉब के बारे में बात करता है तबी हम देखते हैं कि टोनी स्टार्क डॉक्टर अमारा से मिलने के लिए MIT युनिवर्सिटी पहुँच जाता है टोनी स्टार्क डॉक्टर अमारा को मिलने के लिए फूल ले जाता है और वो डॉक्टर अमारा से माफी मागता है तभी वो दूसरी लेडी को देखता है और डॉक्टर अमारा से उसके बारे में पुछता है तभी वो लेडी टोनी को कहती है कि मुझे नहीं पता वो कौन है और मैं कभी उससे नहीं मिली हूँ तभी वो लेडी टोनी स्टार्ट को देखके उसकी तस्विर किचने ल कि मुझे लगा कि तुम रीरी के बारे में पुछने आये होगे तभी टोनी स्टार्क कहता है कि वो कौन है प्रोफेसर कहते है कि उसने तुमारे जैसा ही आर्मर बनाया है आगे हम वहाँ शिकागों का सीन देखते है वहाँ रीरी और उसकी मॉम कुछ बात कर रहे होते है तभी उसकी मॉम कहती है कि मुझे सब कुछ बताओ रीरी उसकी मॉम को बताती है कि MIT वालों को ऐसा लगता है कि मैंने ये चुराया है और उन्होंने मेरे पे केस भी किया है तभी उसकी मॉम बोलती है कि तो अब तुमें जेल जाना होगा तभी वहाँ रीरी की मॉम कहती है कि ये क्या है मुझे बताओ तुम कहीं बॉम तो नहीं बना रही तभी रीरी उसकी मॉम को धक्का मरती है और कहती है कि ये अभी कंप्लिट नहीं हुआ है वहाँ पिछे से किसी की आवाज आती है कि बताओ मुझे वहाँ हम टोनी स्टार्क को देखते है रीरी टोनी स्टार्क को देखके हैरान हो जाती है और टोनी स्टार्क उसके पास जाता है और उसकी मुलाकत होती है टोनी स्टर्क कहता है कि बताओ मुझे तुम क्या बना रही हो तभी रीरी उस चीज़ पर से कपड़ा निकाल देती है और उतना ही देखके टोनी रीरी से उसकी उम्र पुछता है रीरी बोलती है कि मैं 15 साल की हूँ टोनी स्टर्क पुछता है कि ये सच में तुमने ही बनाया है रीरी उतना ही देखते रीरी की मम उसकी तारिफ करने लगती है तभी टोनी स्टर्क बोलता है कि तुमने इस आर्मर को ट्राइ किया है रीरी बताती है कि हाँ मैंने किया है लेकिन मुझे इसमें आपके AI की जरूरत है क्या मुझे वो मिल सकता है आगे टोनी स्टार्क बोलता है कि मेरे AI की किम्मत 300 करोड है रीरी बोलती है कि तो क्या आप मुझे वो नहीं देंगे आप तो बिलियोनर हो अगर आप नहीं दोंगे तो मैं अपने आप बना लोंगी टोनी स्टार्क रीरी और उसके फैमिली को डिनर के लिए पुछता है और तभी रीरी खुश हो जाती है फिर हम यहां तीन विक बात का सीन देखते है मरिया हिल टोनी को बुलाने के लिए आती है तभी टोनी स्टार्क कहता है कि मुझे पता है मैं कौन हूँ और मैं क्या कर रहा हूँ टोनी स्टार्क बोलता है कि इन यूमन्स ने मेरी बिल्डिंग गिरा कर अच्छा नहीं किया अब उनको वार के लिए तैयर रहना पड़ेगा और टोनी स्टार्क गुस्से में वहाँ से उतरता है और मरिया हिल से कहता है कि तुम्हें पता है मैं कुछ ही पलो में पूरी इन यूमन्स और उनकी फैमिली को दुनिया से मीटा सकता हूँ पर इस से मेरा फ्रेंड जेम्स मुझे वापस नहीं मिल सकता तभी वहाँ हम डॉक्टर डूम को देखते हैं वो आके बोलते हैं कि मुझे पता है अब तुम्हें क्या करना चाहिए उतना ही बोलते डॉक्टर डूम अपना हाथ टोनी स्टार्क की और बढ़ाते है तभी टोनी उनके नजदिक आता है और डॉक्टर डूम और टोनी स्टार्क मेजिकल पावर से कहीं टेलिपोर्ट हो जाते है झाल